क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
KseKoshish।
हेलो मेरे क्लास 11 के दोस्तों, आपने हमारा पिछला वीडियो देख लिया था Business स्टडीज का चैप्टर 1। तो चैप्टर 1 में हमने क्या देखा था? हमने कंपेयर किया कि अगर आप बिजनेसमैन बनो या आप प्रोफेशनल बनो या आप जॉब करो, कौन किसकी क्या एडवांटेजेस है, किसकी क्या रिक्वायरमेंट्स है। तो ये देखकर आपने अपना मन थोड़ा-थोड़ा बना ही लिया होगा कि आप किस तरफ जाना चाहते हो। और सपोज आप कहते हो मुझे तो बिजनेसमैन ही बनना है, तो आज का चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है because इसमें हम बताएंगे how to start a business, एक व्यवसाय को कैसे शुरू करें। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको सोचना होगा कि आप व्यवसाय क्यों शुरू करना चाहते हैं। Why do you want to be a businessman? इसके कुछ कारण भी तो होंगे। तो बहुत लोगों से मैंने पूछा और उन्होंने कहा कि हम सेल्फ एम्प्लॉयड बनना चाहते हैं, स्वरोजगार करना चाहते हैं, हम किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहते, अपना Business करेंगे, अपना कमाएंगे। बहुत बढ़िया। कुछ और लोगों ने मुझे कहा कि हम दूसरों को भी एम्प्लॉयमेंट देना चाहते हैं, हम जॉब सीकर नहीं बनेंगे, हम जॉब क्रिएटर बनना चाहते हैं। वंडरफुल। और कुछ लोगों ने इससे भी आगे बढ़कर मुझे बोला कि हम देश की जो इकोनॉमी है उसमें हम पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो ये जो एक इच्छा है Business करने की, इसको कहते हैं एंटरप्राइज या उद्यमिता, और जो इसको करता है उसको हम कहते हैं एंटरप्रेन्योर, उद्यमी। उद्यमी यानी कि जो एक Business को सेटअप करता है। कोई भी Business स्टार्ट करने से पहले दो फैक्टर आप जरूर याद रखिएगा। नंबर 1 है Business एनवायरनमेंट, Business का पर्यावरण, और नंबर 2 इज आपकी पर्सनल डिजायर्स, पर्सनल इच्छाएं, पर्सनल एम्बिशन, पर्सनल जुनून, ये सारी नंबर 2 होती है। तो नंबर 1 को पहले देख ले। तो व्यावसायिक पर्यावरण या Business एनवायरनमेंट यानी कि वो सारे फैक्टर्स जो आपके Business के बाहर हैं पर उनका इम्पैक्ट आपके Business पे आता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी 2 साल पहले आप देखो, जैसे ही यूक्रेन और रशिया का युद्ध शुरू हुआ वैसे ही पूरे विश्व के देशों में, अ, Business पर इम्पैक्ट आने लगा। कहीं ऑयल पे इम्पैक्ट आया, कहीं वीट पे इम्पैक्ट आया, पर इम्पैक्ट ज़रूर आया। एंड नंबर 2 is व्यक्तिगत इच्छाएं, योर पर्सनल डिजायर्स। इस पे दो चीज़ें होती हैं। एक होती है कि आप, आपका जो इंटेंशन है वो कितना स्ट्रॉन्ग है, आप इसको करेंगे, ऐसे जुनून लेके आप चल रहे हैं। और दूसरा है इसको करने के लिए आपके पास कितनी Business अंडरस्टैंडिंग है, इस Business के बारे में आप कितना जानते हैं, और साथ-साथ आपके पास क्या स्किल्स है जो आप Business में लगा सकते हो। तो इन दो फैक्टर्स को यूज़ करेंगे जब हम, अ, जो Business environment and personal, personal desires, तब बनता है जाकर ये दो फैक्टर्स जो Business को इम्पैक्ट करेंगे। अब हम शुरू करते हैं स्टेप्स।
पहला कदम क्या है? Select the type of business. Business का प्रकार चुनिए। इस पर कैसे किया, किन चीज़ों पे डिपेंड करेगा? नंबर वन, आपकी रुचि कहाँ पे है। नंबर टू, किस Business को आप एकदम डीपली जानते हैं, समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं। नंबर थ्री, आपके पास इसके लिए क्या कुशलताएं हैं। और नंबर फोर, आपके पास कितनी पूंजी है, आपके पास कितना कैपिटल है। और सबसे इंपॉर्टेंट है नंबर फाइव कि आप जो चीज़ें बनाएंगे, जो बस प्रोडक्ट्स बनाएंगे या जो सर्विसेज देंगे, बाज़ार में इसकी कितनी डिमांड है, यानी कि कस्टमर्स इसे चाह भी रहे हैं या नहीं चाह रहे हैं। नंबर टू पॉइंट होगा आपके Business का आकार, Business का साइज, कितना बड़ा Business आप बनाना चाहते हैं।
सपोज आप एक उद्योग लगाना चाहते हो, आप एक इंडस्ट्रियलिस्ट, एक उद्योगपति बनना चाहते हो।
तो आ, कुछ लोग लगाते हैं हैवी इंडस्ट्रीज, जैसे स्टील, केमिकल, ये सारी चीज़ें हैवी इंडस्ट्रीज होती हैं। कुछ लोग लगाते हैं MSME, medium size industry, small size industry और माइक्रो साइज इंडस्ट्री। आजकल तो नैनो इंडस्ट्रीज भी बन रही हैं, छोटे छोटे स्टार्टअप, दो लोग मिलकर एक छोटा सा स्टार्टअप बनाते हैं, पर धीरे धीरे ये बढ़ जाती हैं। तो आप किस स्तर से स्टार्ट करेंगे वो डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स पे। नंबर वन, इस चीज़ के लिए मार्केट में डिमांड कितनी है। अगर कम डिमांड है तो आप छोटे स्केल पे लगाएंगे, ज़्यादा डिमांड है तो आपकी कोशिश रहेगी कि बड़े स्केल पे लगाएं। और नंबर टू, इसको लगाने के लिए आप कितना कैपिटल, कितना वेल्थ, कितना फाइनेंसेस आप जुगाड़ कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर टाइप ऑफ ओनरशिप। जब आप Business को रजिस्टर करेंगे या इसका एक लीगल शेप देंगे Business को, तो आपके पास तीन टाइप ऑफ ओनरशिप हो सकते हैं। एक तो है सोल प्रोप्राइटरशिप या एकल स्वामित्व, आपका Business केवल आपका। दूसरा है पार्टनरशिप या साझेदारी, और तीसरा है जॉइंट स्टॉक कंपनी या संयुक्त पूंजी कंपनी। तो कौन से में आप जाएंगे इस पे डिपेंड करेंगे कुछ फैक्टर्स पे। नंबर वन है आपके पास कितनी पूंजी है। एक तो होता है Business को कितनी पूंजी की ज़रूरत है और दूसरा होता है आपके पास अवेलेबल कितना है, तो हम अवेलेबिलिटी की बात कर रहे हैं। नंबर टू है कि आप कितना लायबिलिटी ले सकते हो, कितनी इसकी जिम्मेदारी ले सकते हो, that is number two. Number three is कि जो लाभ होगा उस लाभ को क्या पूरा अपने आप रखना चाहते हो या आप दूसरों में बांटना चाहते हो, यह नंबर थ्री पे है। और नंबर फोर पे है कंटिन्यूटी ऑफ Business, Business की निरंतरता। इसका मतलब क्या है कि अगर किसी कारण से आप Business को कंटिन्यू नहीं कर पाए तो क्या यह Business आपके फैमिली मेम्बर के पास जाएगा या आपके पार्टनर के पास जाएगा या किसी और के पास जाएगा, ये टाइप ऑफ Business पर डिपेंड करेगा। अब टर्न है चौथे पॉइंट का, लोकेशन ऑफ Business। Business का हम कहाँ लगाएंगे, तो ऐसे जगह पे लगाएंगे ना जहाँ कच्चा माल आराम से मिल जाएगा, जहाँ श्रमिक हमें अच्छे श्रमिक मिलेंगे, जहाँ हमें बिजली की आपूर्ति होगी, एनफ इलेक्ट्रिसिटी हमें मिल, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, रोड्स, ट्रांसपोर्टेशन की सुविधाएं, कम्युनिकेशन की सुविधाएं, ये सारी चीज़ें ज़रूरत है। तो ऐसी जगह पे लगाए जहाँ ये सारी चीज़ें हमें सुविधा से मिल सकती हैं, आसानी से मिल सकती हैं। और फिर a very important point, money, money, money.
मनी कहाँ से आएंगे? एक तो हो सकता है कि आपने जो आपकी सेविंग्स हैं, आपके पास जो है इनहेरिटेड वेल्थ आपका जो है उसको आप लगा सकते हैं Business में। दूसरा है कि सब पार्टनर्स कुछ कुछ अमाउंट देकर Business को बना सकते हैं। और तीसरा है कि पूरे पब्लिक को आपने खोल दिया, सारे पब्लिक इसमें जमा कर रहे हैं, तो इससे आपकी पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन जाती है और उससे आप काम चला सकते हैं। तो इस पैसों से आप करेंगे क्या? Number one, fixed assets. Fixed asset यानी कि जो आपकी स्थायी संपत्ति है, for example land, building, machinery, फिर इक्विपमेंट, साजो सामान, ये सारी चीज़ें आपके फिक्स्ड एसेट में आती है। और एक होता है करंट एसेट या चालू संपत्ति, यानी कि आपको सैलरीज देनी है, आपको रॉ मटेरियल खरीदना है, आपको ट्रांसपोर्टेशन के लिए पैसे देने हैं, स्टोरेज के लिए आपको पैसे देने हैं, इन सब Business को डे, डे टू डे चलाने में जो एक्सपेंसेस होती हैं वो आती हैं करंट एसेट में। और तीसरा है किस तरीके से लगाएंगे, एक फ्लो चार्ट आपको बनाना पड़ेगा, फेज़ वन में ऐसा, फेज़ टू में ऐसा, फेज़ थ्री में ऐसा, इस तरह से पूंजी को कैसे लगाएंगे। अगर आप विनिर्माण में हैं तो अब आप प्लांट लगाने के लिए तैयार हैं, तो आप क्या करेंगे? आपको लैंड खरीदना है, फिर एक प्लांट लेआउट बनाना है, आपको अलग-अलग बिल्डिंग्स खड़े करने हैं, उसमें machinery, various type of equipments लगानी है, बिजली का अरेंजमेंट करना है, पानी का अरेंजमेंट करना है। तो ये जो सारी चीज़ें आती हैं ये फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में आती हैं। कितना लगाएंगे, कब लगाएंगे, ये डिपेंड करता है किस टाइप का Business आप कर रहे हैं, उसका जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो किस टाइप का है, और नंबर थ्री आपके पास कितने फंड्स अवेलेबल हैं। नंबर सेवन पे very important human resource. Physical infrastructure तो लग गया, अब काम कौन करेगा? इसके लिए होते हैं मैनेजेरियल स्टाफ, जो प्रबंधक स्टाफ के स्टाफ हैं, और उसके होते हैं वर्किंग स्टाफ, जो वर्कर्स होते हैं। सो बहुत ज़रूरी है कि सबके पास कुशलता हो, सब सक्षम हो, that is they are competent, और सब वचनबद्ध हो या कमिटेड टू the organisation हो, तभी एक ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करती है। एंड फाइनली अब तो आपका Business चल पड़ा, बट प्लीज़ रिमेंबर कि आपको अभी टैक्स प्लानिंग की बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई सारे सरकारी नियम पर, कई सारे इनकम टैक्स के नियम आप पे लागू होते हैं, तो आपको इन नियमों की जानकारी ज़रूरत है। Business के अलग-अलग हिस्सों पे अलग-अलग टैक्स रूल्स, अ, लागू होते हैं, इनकी भी जानकारी आपको ज़रूरत है। तो अगर आप टैक्स प्लानिंग करके चले तो आपकी Business एफिशिएंटली रन करेगी।
तो अब आप शुरू हैं प्रोडक्शन के लिए और उसके बाद मार्केटिंग, सेल्स, डिस्ट्रीब्यूशन की पूरी प्रक्रिया आपको शुरू करना है।
तो मेरे दोस्तों, अब आप बिजनेसमैन बनने के लिए तैयार हैं। मैंने तो आपको प्रोसेस बता दिया, इस प्रोसेस को याद रखना। Number one, two, three, four, five, six, seven,
eight and nine.
जैसे हम पहले भी आपको कह चुके हैं, रट्टा मत मारना, लॉजिकली सोचो तो एक फ्लो आपको मिल जाएगा और उसी फ्लो से आप अपने शब्दों में लिखना, बढ़िया से बढ़िया आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। सारांश तो आप देख ही रहे हो और आप हमारे साथ दूसरे मीडिया पे जुड़े हुए हो ना, क्योंकि उस पर हम रोज़ एक मोटिवेशनल पोस्ट डालते हैं। आपको अच्छा लगा, हमें तो बहुत अच्छा लगेगा। Thanks for watching.
KseKoshish.